हेलो प्यारे बच्चों, आपके अपने YouTube channel desire point पर स्वागत करते हैं। आज के वीडियो में एक दशमलव एक के सारे क्वेश्चन बहुत ही एनर्जेटिक और आसानी से सारे क्वेश्चन डिस्कस किए जाएंगे। आइए देखते हैं पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन है बच्चों, निम्नलिखित संख्याओं को अभाज्य गुणनखंडों के रूप में व्यक्त कीजिए। तो हमारे पास जो संख्याएं दी गई हैं, जैसे यहाँ पर पहली संख्या है बेटा 140, 140 का अभाज्य गुणनखंड करना है तो 140 को 2 से कैंसिल करेंगे, दो सते चौदह, दो पंचे दस, फिर 2 से कैंसिल करेंगे 35, फिर पाँच सते पैंतीस, फिर सात एक के सात। तो इसका जो अभाज्य गुणनखंड होगा वो क्या हो जाएगा, two into two into five into कितना हो जाएगा, सेवन। ओके, दूसरी संख्या जैसे हमारी है बेटा एक सौ छप्पन। अब एक सौ छप्पन का अभाज्य गुणनखंड करना है तो एक सौ छप्पन का फैक्टर करेंगे, दो सते चौदह, दो अठे सोलह, इसे कैंसिल करेंगे उनतालीस, तीन से तेरह, तेरह एक के तेरह। समझ में आया? तो इसका जो अभाज्य गुणनखंड होगा two into two into three into कितना हो जाएगा, थर्टीन। अब जैसे अगला क्वेश्चन है अड़तीस पच्चीस, इसको हम नए पेज पर इसका अभाज्य गुणनखंड करने की कोशिश करेंगे प्यारे बच्चों। जैसे है अगला क्वेश्चन है अड़तीस पच्चीस, थर्टी एट, तीसरा है आपका अड़तीस पच्चीस, इसका अभाज्य गुणनखंड आपको करना है। तो अड़तीस पच्चीस को पहले हम इस तरीके से ब्रेक करेंगे, दो से बेटा कैंसिल नहीं होगा तो हम फाइव थ्री से ट्राई करेंगे, थ्री से नहीं होगा तो फाइव से ट्राई करते हैं। तो पाँच सते पैंतीस, मन में बचा तीन, तीन बत्तीस, पाँच छत्तीस, पचहम पच्चीस, फिर पाँच से कैंसिल कर देते हैं, पाँच एक के पाँच, मन में बचा दो, पचहम पच्चीस, पाँच तिया पंद्रह, फिर उसके बाद तीन से कैंसिल करेंगे। क्या करेंगे प्यारे बच्चों, तीन से तीन पचे पंद्रह, तीन एक के तीन, तीन से कैंसिल करेंगे सत्रह तिया इक्यावन, यहाँ सत्रह कैंसिल होके एक हो जाएगा। तो ये आपका बना, जैसे तीन गुणे तीन सीरियल से ले लेते हैं, into five into five into कितना सेवनटीन। तो कुल मिला के इसका अभाज्य गुणनखंड, ये इधर रफ कार्य है तो ये हो गया। अच्छा, इसके पिछले वाला क्वेश्चन जैसे पाँच हज़ार पाँच, चौथे में बेटा आपको पाँच हज़ार पाँच का अभाज्य गुणनखंड करना है। तो पहले पाँच हज़ार पाँच का हम फैक्टर करेंगे, पाँच हज़ार पाँच का पाँच से करो, पाँच एक के पाँच, पाँच शून्य शून्य, पाँच एक के पाँच। अब पाँच से कैंसिल नहीं होगा, अब हम ट्राई करेंगे प्यारे बच्चों सेवन से, सेवन वन जा सेवन, थ्री बचा थर्टी हो जाएगा, सात एक के सात कैंसिल होके तीस के पास चला जाएगा, तो सात चौक अट्ठाईस, दो और सात तरीके इक्कीस, फिर उसके बाद ग्यारह से ये तेरह आ जाएगा, फिर तेरह से कैंसिल होके एक आ जाएगा। तो कुल मिला के हो जाएगा पाँच गुणे सात गुणे ग्यारह गुणे तेरह, इसका अभाज्य गुणनखंड हो गया। फिर उसके बाद अगला अभाज्य गुणनखंड किसका करना है, अगला है चौहत्तर उनतीस, ये बेहतर क्वेश्चन है। सेवेंटी फोर ट्वेंटी नाइन, ये किससे ब्रेक होगा? ये तेरह तक तो नहीं, दो से नहीं कैंसिल होगा, तीन से नहीं होगा, पाँच से नहीं होगा, सात से नहीं होगा, ग्यारह से नहीं होगा, तेरह से नहीं होगा, सत्रह से एक बार ट्राई करते हैं। सत्रह चौके अड़सठ, फिर कितना बचा, सत्रह चौके अड़सठ, छः हुआ, बासठ हुआ, सत्रह तिया इक्यावन, इक्यावन दस, सत्रह से ये कैंसिल हो जाएगा। देखो प्यारे बच्चों, सत्रह भागे seven four seven four two nine, सत्रह एक सत्रह चौका अड़सठ, कितना बचा, छः दो बासठ, सत्रह तिया सत्रह तिया इक्यावन, एक एक उन्नीस, सत्रह छक्का एक सौ दो, सत्रह सत्ते एक सौ उन्नीस। तो ये सत्रह से कैंसिल हो जाएगा प्यारे बच्चों, तो ये सत्रह से कैंसिल हो जाएगा, इसे सत्रह से कैंसिल करेंगे, फिर उसके बाद फिर आगे देखते हैं क्या होगा। जैसे यहाँ पर सेवन फोर टू नाइन, सत्रह से कैंसिल करते हैं, सत्रह चौका अड़सठ, सत्रह तीन इक्यावन, सत्रह सत्ते एक सौ उन्नीस, तो ये सत्रह से कैंसिल हो जाएगा। फिर सत्रह के बाद अगला है उन्नीस, उन्नीस से देखो उन्नीस दूना अड़तीस, कितना बचा प्यारे बच्चों, पाँच, उन्नीस तिया सत्तावन, फिर उन्नीस से हो जाएगा और फिर अगला तेईस से कटेगा। तो ये थोड़ा अच्छा क्वेश्चन था। पहले हम ट्राई करेंगे दो से, नहीं होगा तीन से करेंगे, फिर नहीं होगा तो इसी तरीके से ट्राई करते हुए चले जाएंगे। तो ये वाला हमारा जो क्वेश्चन था, इसका जो अभाज्य गुणनखंड होगा वो क्या हो जाएगा प्यारे बच्चों, सत्रह, उन्नीस और तेईस हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन, अगर अगले क्वेश्चन की हम बात करते हैं तो यहाँ देखो पहला बताया गया बेटा, दूसरा, तीसरा, चौथा, चौथा और पांचवा, पांचों क्वेश्चन बताए गए। देखो ये पहला है, आप देख रहे हो, ये दूसरा है। इसी तरीके से अगले पेज में देखो प्यारे बच्चों, तीसरा, चौथा और पांचवा, ये पांचों क्वेश्चन बताए गए। पांचों क्वेश्चन में दी गई संख्याओं का हमको क्या करना रहता है, अभाज्य गुणनखंड करना है। ओके, आइए बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। पूर्णांकों के निम्नलिखित युग्मों के एचसीएफ और एलसीएम ज्ञात कीजिए तथा इनकी जांच कीजिए कि दो संख्याओं का लासा मासा का गुणनफल एचसीएफ और दो संख्याओं का गुणनफल उनके एलसीएम गुणे एचसीएफ के बराबर होता है। आइए ध्यान ढंग से देखते हैं बच्चों, इसमें ये क्या है क्वेश्चन, आप समझो। सबसे पहली संख्या है, पहले का हम सोल्यूशन बताने चल रहे हैं। पहले का पहला है आपका 26 और क्या लिखा गया है, 26 और इक्यानवे। पहले हम लोग 26 और इक्यानवे का अभाज्य गुणनखंड करेंगे। आप अभाज्य गुणनखंड करके हुए अभी आ रहे हो। तो यहाँ पर प्यारे बच्चों 26 को हम लिख सकते हैं दो गुणे तेरह, ओके, तेरह दूना छब्बीस होगा। फिर उसके बाद इक्यानवे को, अगर आपको ऐसे नहीं पता ऐसे करो, इक्यानवे को ऐसे ना, एक से काटो, दो से काटो, तीन से काटो, तेरह सते इक्यानवे इतना तो जानते ही हो यार। तो इसको लिख सकते हो तेरह गुणे सात या सात गुणे तेरह। अगर हम बात करते हैं मासा की, तो बताया गया था कि मासा वह राशि होती है, वह संख्या जो दोनों में उभयनिष्ठ हो। आज दोनों में क्या उभयनिष्ठ है बेटा? उभयनिष्ठ माने कॉमन, जो दोनों में हो यार। तो दोनों में क्या है तेरह, तो इसका मासा तेरह हो जाएगा। फिर बात करते हैं लासा की, तो लासा का मतलब पहले जो दोनों में हो और जो बच जाए। क्या है दोनों में? दोनों में तेरह, बच क्या रहा है दो और सात। मल्टीप्लाई करोगे सात दूना चौदह, फिर उसके बाद तेरह रहेगा। चौदह का तेरह से मल्टीप्लाई करो, चौदह तिया बयालीस के दो कैरी हुआ कितना चार, और चौदह एक के चौदह में चार और ऐड करोगे कितना हो जाएगा अट्ठारह, एक सौ बयासी हो जाएगा। अब हमको जांच करना है, कौन सी जांच करनी है? जांच ये करना है कि हमको ये जांच करना है कि लासा गुणे मासा बराबर पहली संख्या गुणे दूसरी संख्या। तो पहले लासा और मासा का गुणा करो, मासा तेरह आया, लासा एक सौ बयासी आया, इनका गुणा करेंगे तेरह दूना छब्बीस के छः, कैरी हुआ कितना दो, और तेरह अट्ठे एक सौ चार, एक सौ चार में दो ऐड करोगे तो एक सौ छः के छः हो जाएगा, फिर दस हो जाएगा, तेरह दस तेईस हो जाएगा, तो तेईस छाछठ हो गया लासा और मासा का गुणा। ओके, फिर उसके बाद अब हमको क्या करना है, दोनों संख्याओं का गुणनफल करना है, दोनों संख्याओं का गुणनफल करना है, दोनों संख्याओं का गुणनफल करना है। तो दोनों संख्याओं का गुणनफल करना है, तो उनमें से एक संख्या क्या थी छब्बीस, अगली संख्या क्या थी इक्यानवे। छब्बीस का जब इक्यानवे में गुणा करोगे बच्चों तो इसका भी हो जाएगा तेईस छाछठ। तो इस प्रकार हम देख रहे हैं कि दो संख्याएं हमको दी गई थी छब्बीस और वन इक्यानवे, हम दोनों का अभाज्य गुणनखंड करके मासा और लासा निकाल दिए। देखो मासा और लासा निकाल दिए। फिर हमको क्या करना रहता है, फिर हमको यहाँ जांच करना है। कैसी जांच?
जांच ये करना है कि लासा और मासा का जो गुणनफल आ रहा है ये ये दोनों संख्याओं के गुणनफल के बराबर हो और है। देखो लासा और मासा का गुणनफल किया गया तेईस छाछठ आया और इन दोनों संख्याओं का भी गुणन करोगे तेईस छाछठ होगा। ऐसे आप गुणा कर लो यार, एक इतना बेसिक तो होना ही चाहिए। छः एक के छः छः नौ चौवन, फिर उसके बाद दो एक के दो दो नौ अट्ठारह, गुणा करोगे छः चार दो छः आठ पाँच तेरह तीन कैरी एक एक दो। देखो आया कि नहीं, तेईस छाछठ आ गया। तो इस तरीके से प्यारे बच्चों हो जाएगा। अगला दूसरा और तीसरा क्वेश्चन देखो नए पेज पे हम डिस्कस करने वाले हैं, 510 और बानवे। अगला क्वेश्चन है 510 और बानवे, इसका दूसरा है बेटा 510 व बानवे। सबसे पहले 510 का अभाज्य गुणनखंड करो, ऐसे नहीं कर पा रहे हो तो ऐसे करो, दो से कैंसिल करो, दो दूना चार, मन में बचा एक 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 के बगल चला जाएगा ग्यारह हो जाएगा, दो पंचे दस ग्यारह, फिर उसके बाद दो पंचे कितना हो जाएगा दस। फिर अब दो से नहीं होगा बेटा पाँच से ट्राई करो, फिर पाँच से पचाम पच्चीस, पाँच एक के पाँच, फिर पाँच से नहीं होगा तो तीन से करो, तीन सत्रह तीन इक्यावन सत्रह से करो, तो इसका गुणनखंड क्या आ जाएगा बेटा two into five into three into seventeen, इस तरीके से आया। बानवे का करो, बानवे का अभाज्य गुणनखंड देखो रफ पे भी कर दिया जा रहा, दो से काटोगे दो चौक आठ, दो छक बारह, फिर दो से काटोगे सात तेईस दूना छियालीस, तेईस इक्के तेईस आ गया। एक बार पाँच सौ दस का चेक कर लेते हैं, दो दूना चार, दो पंचे दस, दो पंचे दस, पाँच हम पच्चीस, पाँच इक्के पाँच सत्रह, ठीक तो है। फिर इसका हम करेंगे दो मल्टीप्लाई दो मल्टीप्लाई तेईस। अगर हम बात करते हैं बेटा मासा की, तो मासा का मतलब जो दोनों में उभयनिष्ठ है, दोनों में क्या उभयनिष्ठ है, क्या दिखाई दे रहा है, तो यहाँ है यहाँ है, ले लिया जाएगा हो, यहाँ दो है, दो, दो है तेईस है ऊपर नहीं, ऊपर पाँच है नीचे नहीं, तेईस है नहीं है हो, तो ये नहीं लिया जाएगा। तो मासा क्या बनेगा दो, दो इसलिए लिया गया है जो उभयनिष्ठ है, आपको दिखाई नहीं दे रहा यार, दो यहाँ है दो यहाँ, भैया फाइव है यहाँ लेकिन यहाँ नहीं है तो नहीं लेंगे। फिर उसके बाद तीन है यहाँ नहीं है नहीं लेंगे, सत्रह है नहीं है नहीं लेंगे, दो है नहीं है नहीं लेंगे, तेईस है नहीं है नहीं लेंगे, मासा ये हो गया। फिर बात करते हैं लासा की। लासा का मतलब जो दोनों में हो जो बच जाए, दोनों में दो था लिया गया है, जो बचा यहाँ से दो और तेईस बचा, फिर ऊपर बचा फाइव इंटू कितना, five into three into seventeen, इनका मल्टीप्लाई करो यार। अब मल्टीप्लाई करो, दो ही दूना चार, चार पंचे बीस, बीस छक्का एक सौ बीस, एक सौ बीस का तेईस से मल्टीप्लाई करो, बारह तिया छत्तीस के छः कैरी हुआ तीन, बारह दूना चौबीस और तीन सत्ताईस हो जाएगा इतना। फिर सत्रह से मल्टीप्लाई, सत्रह शून्य शून्य, सत्रह छक्का एक सौ दो के दो कैरी हुआ दस, सत्रह सत्ते।
सत्रह सत्ते एक सौ उन्नीस, एक सौ उन्नीस में दस जोड़ोगे एक सौ उनतीस के नौ, कैरी हुआ बारह, सत्रह दूना चौंतीस, चौंतीस में बारह जोड़ोगे चौंतीस दस चौवालीस दो छियालीस, कुल मिला के कितना आ जाएगा छियालीस नौ सौ बीस। क्या आ जाएगा? एक बार गुणा गणित अपने स्तर पर भी आप लोग बेटा कर लेना। छियालीस नौ सौ बीस आ गया। ओके, तो इस तरीके से इनका मल्टीप्लाई एक बार हम फिर से चेक कर लेते हैं। दो दूना चार, चार पंचे बीस और बीस तिया साठ, गलत हो गया, चार दो दूना चार पंचे बीस तिया कितना हो जाएगा साठ। साठ का हमको तेईस से मल्टीप्लाई करना है, तीन छक अट्ठारह के आठ, कैरी हुआ कितना एक, और छः दूना बारह, बारह एक तेरह हो जाएगा। सत्रह से करना है, सात अठे छप्पन के छः पाँच हुआ, सात त्रिक इक्कीस पाँच छब्बीस के छः, इक्कीस पाँच छब्बीस के छः एक दो हुआ, सात दो नौ हो जाएगा। आठ तीन एक, आठ छः चौदह के चार एक, नौ तीन बारह, एक तेरह एक दो, शायद तेईस छियालीस आएगा बच्चों, इसका तेईस छियालीस आएगा, इसको सही कर दिया जाए, तेईस छियालीस आ जाएगा, तेईस छियालीस आ जाएगा। अब गुणा सही होना चाहिए। इस तरीके से मल्टीप्लाई हो गया। तो क्या किया गया, पहले दोनों का गुणनखंड कर लिया गया, फिर उसके बाद मासा जो दोनों में उभयनिष्ठ है वो लिया गया, लासा में जो दोनों में उभयनिष्ठ था यहाँ से दो बचा, यहाँ से बेटा तेईस बचा, फाइव थ्री सेवनटीन बचा, फिर इसका इसमें दो दूना चार पंचे बीस तिया साठ, और साठ का तेईस में सत्रह में गुणा किया गया, तेईस छियालीस आ गया। अब हमको इसी पे जांच करनी है हो, क्या करनी है जांच, कैसी जांच, जांच ये करना है कि लासा का मासा से बेटा गुणा करो, लासा गुणे मासा, तो लासा हमारा है तेईस छियालीस और मासा है दो, मल्टीप्लाई करो दो छक बारह दो, कैरी हुआ एक, दो छक बारह दो कैरी एक, और दो चौक आठ एक नौ, दो तिया छः, दो दुना चार, छियालीस बानवे आ गया। अब हम क्या करेंगे, पाँच सौ दस का बानवे से गुणा करो, दो शून्य शून्य, दो एक के दो, दो पंचे दस, नौ नौ शून्य शून्य, नौ एक के नौ, नौ पचे पैंतालीस, नौ पचे पैंतालीस, तो जीरो दो नौ छः चार छियालीस बानवे जीरो। देखो यहाँ पर बेटा जीरो ले, अंतिम में लेना भूल गया थे तो ये जीरो भी ले लिया जाएगा। तो इस तरीके से हो गया लासा गुणे मासा। अब हमको करनी है पहली संख्या, पहली संख्या गुणे दूसरी संख्या, पहली संख्या गुणे दूसरी संख्या। तो पहली संख्या मेरा है 510, दूसरी संख्या है बानवे, मल्टीप्लाई करोगे तो छियालीस नौ सौ बीस आ जाएगा। तो इस तरीके से फॉर्मेलिटी है ये, लासा और मासा कर दीजिए तो जांच करने में ये तो परेशानी है। पहली संख्या गुणे दूसरी संख्या बराबर लासा गुणे मासा, ये आपके सामने प्रस्तुत की गई है। चलिए अगला क्वेश्चन हम डिस्कस करते हैं 336 और चौवन। इसको आप लोगों को होमवर्क दिया जा रहा है ना, 336 और चौवन do your self, आप अपने से करोगे और अगर नहीं आएगा तो कमेंट वगैरह भी कुछ किया करो, कमेंट में बताना कि ये सर बता दीजिए, फिर डिस्कस कर दिया जाएगा प्यारे बच्चों। चलिए आगे देखते हैं। अगला क्वेश्चन है अभाज्य गुणनखंड विधि द्वारा निम्नलिखित पूर्णांकों के एचसीएफ और एलसीएम ज्ञात करिए। वही कहानी इसमें भी कहना है, अभाज्य गुणनखंड से संख्याओं का एलसीएम एचसीएफ निकालना है। जैसे हमको संख्याएं दी गई हैं बारह बेटा, तो बारह का फैक्टर करो दो दूना चार तिया बारह यार। फिर उसके बाद पंद्रह का करो बेटा तीन गुणे पाँच, और फिर उसके बाद इक्कीस का बेटा करेंगे तीन गुणे सात, और फिर उसके बाद मासा देखेंगे, मासा का मतलब जो तीनों में उभयनिष्ठ हो, तीनों में क्या उभयनिष्ठ है हो, तीनों में उभयनिष्ठ है तीन बेटा, देखो तीन यहाँ है यहाँ है, है तो तीन ले लिया जाएगा। फिर उसके बाद करते हैं लासा की, तो लासा का मतलब क्या होता है प्यारे बच्चों, जो तीनों में वो लिया जाएगा और जो बच जाएगा वो भी लेके गुणा गणित कर दिया जाएगा। भैया तीनों में क्या है, तीन ले लेते हैं, अब बचा क्या, ऊपर दो ठी दो बचा, दो ठी दो ले लेते हैं बेटा। फिर यहाँ से क्या बचा बच्चा, फाइव बचा ले लेंगे। फिर यहाँ से क्या बचा बच्चा, सेवन बचा ले लिया जाएगा और फिर मल्टीप्लाई कर दिया जाएगा। तीन दूना छः, छः दूना बारह, बारह पंचे साठ, और साठ का जब सात से मल्टीप्लाई करोगे चार सौ बीस आ जाएगा। समझ में आया? तो कुल मिला के अभाज्य गुणनखंड विधि से इनका हमको क्या निकालना था, मासा और लासा निकालना था। बहुत आसान खेल है, आप क्या करोगे, बारह पंद्रह इक्कीस का अभाज्य गुणनखंड करोगे और मासा की परिभाषा जो तीनों में उभयनिष्ठ हो वो मासा, और जो तीनों में उभयनिष्ठ और बचने के साथ जो गुणा गणित कर दिया जाए वो लासा। ओके, अगले बात करते हैं सत्रह तेईस उनतीस, बहुत ही आसान प्रश्न है, इसको देखो।
सत्रह तेईस उनतीस दूसरा क्वेश्चन हम देखते हैं। दूसरा है प्यारे बच्चों सत्रह तेईस व उनतीस। तो सत्रह का आप गुणनखंड बहुत करोगे तो सत्रह गुणे एक करोगे और कुछ नहीं कर पाओगे, चूंकि अभाज्य संख्या है वो। फिर उसके बाद तेईस की बात करें तो तेईस गुणे एक करोगे और उनतीस की बात करें तो उनतीस गुणे एक पर कर पाओगे। अगर इनकी हम बात करते हैं मासा की तो मासा तीनों में एक उभयनिष्ठ है। फिर अगर हम बात करें लासा तो लासा तीनों में एक है, जो बचा क्या बचा बेटा सत्रह, बचा तेईस, बचा उनतीस। इसको आपको गुणा ही करना है। सत्रह तेईस उनतीस, सत्रह तिया इक्यावन के एक कैरी हुआ पाँच, सत्रह दुना चौंतीस, चौंतीस पाँच कितना हो जाएगा उनतालीस, और गुणे करना है उनतीस, वन एक तीन सौ इक्यानवे गुणते उनतीस, नौ एक के नौ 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 इक्यासी के एक कैरी हुआ आठ, और नौ त्रिक सत्ताईस, सत्ताईस आठ पैंतीस, दो एक के दो, दो नौ अट्ठारह, दो तिया छः एक सात, फिर नौ दो एक तीन, आठ पाँच तेरह तीन, सात तीन दस ग्यारह, कितना आ जाएगा यहाँ से आपको मिल जाएगा ग्यारह तैंतीस नाइन, इस तरीके से आंसर आ जाएगा। ओके, फिर बात करते हैं अगले सवाल की, आठ नौ पच्चीस। अगला क्वेश्चन है, तीसरा लिखा गया है बेटा आठ नौ और पच्चीस। तो पार्ट का फैक्टर को टू टू जा फोर टू जा एट, फिर वन से फॉर्मेलिटी, नौ को लिख सकते हो थ्री थ्री जा नाइन वन जा नाइन, ट्वेंटी फाइव को ले फाइव गुणे फाइव मल्टीप्लाई वन। फिर बात करते हैं मासा तीनों में एक है, फिर बात करते हैं लासा तीनों में एक है, फिर बच रहा है, बच यहाँ से रहा आठ गुणे नौ गुणे पच्चीस, पच्चीस अट्ठे दो सौ, दो सौ गुणे नौ, नौ दुना अट्ठारह, इसका लासा हो जाएगा अट्ठारह सौ। समझ में आ रहा है बच्चों? बहुत ही आसान खेल है, ऐसे आप लोग भी चमत्कार करोगे। ओके, आइए बात करते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। चौथा क्वेश्चन है एच सी एफ आप तीन सौ छः कामा छः सौ सत्तावन। यहाँ देखो बेटा मिस प्रिंटिंग में यहाँ नौ देना था, नौ नहीं लिखा गया है, यहाँ नौ लिखा जाएगा ना। तीन सौ छः और छः सौ सत्तावन का जो एच सी एफ है वो नौ दिया है। फिर हमसे पूछा गया कि इनका एलसीएम क्या होगा। बहुत ही आसान प्रश्न है, देखो कैसे हल करते हैं। दी गई संख्याएं, दी गई संख्याएं, हमको संख्याएं क्या क्या दी गई हैं। संख्याओं में एक संख्या दी गई है तीन सौ छः व दूसरी है बेटा छः सौ सत्तावन। ओके, इन तीनों दोनों संख्याओं का मासा तथा हमको मासा भी बेटा दिया गया है। क्या दिया गया है हो? इसका मासा नौ दिया है। डिमांड किसकी है? लासा की। हम जानते हैं, आपको पढ़ाया गया था कि कभी दो संख्याओं का मासा दिया हो और लासा ज्ञात करना हो तो फार्मूला होता है पहली संख्या गुणे दूसरी संख्या बटे मासा। तो यहाँ पर लासा अगर निकालना है तो फार्मूला बताए थे साहब, पहली संख्या गुणे दूसरी संख्या, पहली संख्या गुणे दूसरी संख्या बटे क्या होता है? बटे होता है मासा।
पहली संख्या दी गई है 306, दूसरी है छह सौ सत्तावन, मासा इनका दिया गया है नौ। फिर नौ से इसमें भाग कर देंगे तो बेटा नौ त्रिक सत्ताईस और नौ छक चौवन, नौ त्रिक सत्ताईस, तीन नौ चौक छत्तीस, चौंतीस आ गया। चौंतीस का हमको छह सौ सत्तावन में गुणा करना है और इसका गुणा यहाँ कर दिया जाता छह सौ सत्तावन मल्टीप्लाई थर्टी फोर, सात चौक अट्ठाईस के आठ कैरी हुआ दो सात, चार पंचे बीस, दो बाईस के दो दो चार संग चौबीस, दो छब्बीस, तीन सते इक्कीस के एक कैरी हुआ दो, तीन पचे पंद्रह, दो सत्रह सात एक, तीन छक अट्ठारह एक उन्नीस, फिर उसके बाद आठ दो एक तीन सात छः तेरह नौ दो ग्यारह या आठ दो एक तीन सात छः तेरह तीन एक नौ दो ग्यारह एक बारह और एक एक दो, कितना आ जाएगा बाईस, बाईस तीन सौ अड़तीस, तो ये हो जाएगा बाईस थ्री थ्री एट, ये आपका आंसर आ जाएगा। समझ में आया बच्चों? बहुत ही आसान क्वेश्चन था। इसमें दे दिया गया था दो संख्याएं तीन सौ छह और छह सौ सत्तावन दे दी गया, दे दिया गया था, इनका मासा भी दे दिया गया था, लासा की डिमांड कर रहा था। फार्मूला हम जानते हैं, लासा बराबर पहली संख्या गुणे दूसरी संख्या बटे मासा। पहली है तीन सौ छह गुणे छह सौ सत्तावन भागे नौ, नौ को तीन सौ छह में भाग करोगे चौंतीस आएगा, चौंतीस को छह सौ सत्तावन में गुणा करोगे बाईस हजार तीन सौ अड़तीस इसका आंसर आ जाएगा। ओके, अगला क्वेश्चन देखिए साहब, जांच कीजिए किसी प्राकृत संख्या यानी के लिए छह की पावर एन कभी जीरो पर समाप्त होगा। आसान है, हल में सबसे पहले दी गई संख्या इज्जत से उतारो, छह है, छह को हम लिख सकते हैं दो गुणे तीन को पावर एन। ये हमसे जानते हो क्या पूछना चाहता है कि छह की पावर एन, एन के स्थान पर कोई प्राकृत संख्या रखोगे शून्य पर समाप्त होगा? अरे यार एक रखोगे छह की पावर एक छह पे समाप्त हुआ हो, फिर उसके बाद दो रखोगे छह का पावर दो छत्तीस आया हो छह पे समाप्त हुआ, तीन रखोगे छह की पावर तीन दो सौ सोलह छह पे समाप्त हुआ हो। समझ में आया? तो इसको मैथ की भाषा में लिखना है। कहा जाता है कि अगर कोई संख्या दी रहे उसकी पावर चाहे जितना हो वो तभी शून्य पर समाप्त होगा जब उसके गुणनखंड में दो हो और पांच हो। आज बेटा अगर हम छह का गुणनखंड करें तो इसके गुणनखंड में दो है लेकिन पांच नहीं है, तो उसका कारण लिखेंगे यहाँ छह की पावर एन किसी भी प्राकृत संख्या, यहाँ छह की पावर एन किसी भी प्राकृत संख्या, किसी भी प्राकृत संख्या एन के लिए, एन के लिए किसी भी प्राकृत संख्या एन के लिए कभी भी शून्य पर समाप्त, कभी भी शून्य पर समाप्त नहीं होगा, कभी भी शून्य पर समाप्त नहीं होगा, समाप्त नहीं, समाप्त, समाप्त, समाप्त नहीं होगा, समाप्त नहीं होगा, क्योंकि क्योंकि छः के गुणनखंड में, क्योंकि छः के गुणनखंड में, क्योंकि छः के गुणनखंड में पाँच नहीं है, पाँच नहीं है। समझ में आया बच्चों? बहुत ही आसान प्रश्न था, आपको छह का गुणनखंड करना था। छह का गुणनखंड दो गुणे तीन हुआ और दो गुणे तीन होने के कारण इसके गुणनखंड में पांच नहीं आ रहा, इसीलिए छह की पावर एन किसी भी प्राकृतिक संख्या एन के लिए कभी शून्य पर समाप्त नहीं होगा। आगे अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, उसे देखो, इसको मिटा दिया जा रहा है तो समझाने के लिए रफ कार्य कर देते हैं। एक कॉपी आप बनाओ, पूरा क्वेश्चन उस पर उतारते चलो। चलिए आगे बढ़ते हैं, व्याख्या कीजिए सेवन इंटू इतना इंटू इतना और इतना, भाज्य संख्याएं हैं कि नहीं। बहुत ही आसान है। भाज्य संख्या और अभाज्य संख्या की परिभाषा बताई गई थी। ऐसी संख्या जिसके पास केवल दो गुणनखंड हो, एक और स्वयं, उसे हम कौन सी संख्या कहते हैं? अभाज्य। और ऐसी संख्या जो अभाज्य नहीं हो उसे भाज्य संख्या कहते हैं हो। अब ध्यान से देखो, सबसे पहली संख्या दी गई है, संख्या क्या दिया गया है साहब? सात गुणे तेरह, सॉरी ग्यारह गुणे तेरह प्लस तेरह। इसे जांचना है भाज्य है कि नहीं। तो इसको जांचने के दो तरीके हैं। पहला तरीका क्या है कि सबका गुणा करके तब जांचो, वैसे करोगे बेटा टाइम लगेगा। तो आपको क्या करना चाहिए, देखो ये पहला पद है, ये दूसरा पद है, दोनों पदों में अगर देखा जाए तो तेरह कॉमन है, तेरह कॉमन ले लेते हैं, अंदर बचा सात गुणे ग्यारह, तेरह कॉमन ले लोगे एक बचा। फिर उसके बाद यहाँ से तेरह ग्यारह सते सतहत्तर प्लस एक ऐड करोगे तेरह मल्टीप्लाई सेवेंटी एट। देखो इसके दो गुणनखंड आ गया तेरह और अठहत्तर। अतः ये कौन सी संख्या है? अतः दी गई संख्या भाज्य है। अतः दी गई संख्या, अतः दी गई संख्या क्या है? भाज्य है। अगले प्रश्न की बात करते हैं, तथा एक और इसमें दिया गया है, दिया गया है seven into six into five into four into three into two into one plus five. अब यहाँ पर देखो दोनों में पांच कॉमन है, पांच कॉमन ले लेते हैं। जैसे ही पांच कॉमन ले लोगे सात गुणे छः गुणे चार गुणे तीन गुणे दो गुणे एक और प्लस एक बचा। फिर यहाँ से आपका फाइव बना रहेगा, इसका आप मल्टीप्लाई करो, मल्टीप्लाई कर देते हैं, तीन दूना छः, छः चौके चौबीस, चौबीस छक्का, चौबीस छक्का शायद छः दूना एक सौ चौवालीस, सत्ते सात चौक अट्ठाईस के आठ, सात दूना चौदह, सात चौक अट्ठाईस, सात तीन दस, एक हजार आठ आएगा। तो एक हजार आठ आएगा, उसमें एक जोड़ देंगे तो पाँच गुणे एक हजार नौ आ गया। अतः इसके भी देखो दो गुणनखंड आ गए, तो अतः संख्या क्या है? अतः संख्या क्या है? अतः संख्या भाज्य।
यही करना था, बहुत ही आसान था, बस आपको कुछ नहीं करना था। इनमें, इसमें से तेरह कॉमन लेना था, इसमें पांच, उसके बाद गुणा गणित करना था। ओके, आगे बढ़ते चलो। इसी खेल के मैदान के चारों ओर एक वृत्ताकार पथ है। इस मैदान का एक चक्कर लगाने में सोनिया को 18 मिनट, जबकि इसी मैदान का एक चक्कर लगाने में रवि को 12 मिनट समय लगता। मान लीजिए कि वे दोनों एक ही स्थान और एक ही समय पर चलना प्रारंभ करके एक ही दिशा में चलते हैं, कितने समय बाद वे पुनः प्रारंभिक स्थान पर मिलेंगे? बहुत आसान प्रश्न है। इसको हल करने के लिए देखो क्या कॉन्सेप्ट लगेगा। यहाँ पर दोनों एक ही स्थान पर चलते हैं, एक ही स्थान पर और एक ही समय पर चलना प्रारंभ करते हैं, तो कह रहा कितने समय बाद वो दोनों पुनः उसी स्थान पर मिलेंगे। तो इसके लिए जानते हो क्या करना पड़ेगा, हमको कंप्लीट चक्कर लगाना पड़ेगा। और कंप्लीट चक्कर, जब कंप्लीट चक्कर तब लगो, लगाओगे जब विभाज्यता का नियम जहां लागू होगा, और विभाज्यता का नियम जहां लागू होता है वहां लासा लिया जाता है। कुल मिला के इन दो, इस प्रश्न में सोनिया को लगा समय, सोनिया को लगा समय, सोनिया को लगा समय, सोनिया को कितना समय लग रहा है बेटा, सोनिया को कितना समय लग रहा, अट्ठारह मिनट। रवि द्वारा लिया गया समय, रवि द्वारा लिया गया समय, रवि द्वारा लिया गया समय बारह मिनट। तो अब कह रहा कि प्रारंभिक स्थान पर मिलने का समय, पुनः प्रारंभिक स्थान पर मिलने का समय, तो पुनः प्रारंभिक स्थान पर मिलने का जो समय होगा वो कुछ और नहीं होगा बल्कि अट्ठारह व बारह का लासा, इनका आपको लासा ले लेना है। अब यहाँ कैसे करोगे, बारह और अट्ठारह का लासा, बारह का गुणनखंड दो दुना चार तिया बारह, अट्ठारह का गुणनखंड दो तिया छह त्रिक अट्ठारह। फिर उसके बाद लासा की बात करते हैं, लासा दोनों में दो और तीन है, बच रहा है कितना, दो तीन। गुणा करोगे दो, दो तिया छह का छह से गुणा करोगे कितना आ जाएगा, छत्तीस, आंसर आ जाएगा छत्तीस मिनट। छत्तीस मिनट बाद वे दोनों कहाँ पुनः उसी स्थान पर मिलेंगे। देखो कैसे मिलेंगे, छत्तीस मिनट में लड़का दो चक्कर काट के ही रहेगा। जब तक छत्तीस मिनट में लड़का, जब तक छत्तीस मिनट में लड़की दो चक्कर काटेगी तब तक छत्तीस मिनट में लड़का तीन चक्कर काट देगा, दोनों ही मिल जाएंगे। अरे भाई जैसे बारह मिनट में, बारह मिनट में, छत्तीस मिनट में सोनिया को अट्ठारह मिनट लग रहा, तो छत्तीस मिनट में वो एक बार दो बार वहीं रहेगी, तब तक वो तीन बार लगा के वहीं मिल जाएगा। समझ में? अरे जैसे ये सिग्नल वाले प्रश्न होते हैं कि जैसे मान लिया जाए कि एक सिग्नल में तीन लाइटें लगी हैं, पंद्रह मिनट, दस मिनट और बारह मिनट के अंतराल पर जलती बुझती हैं, कितने समय बाद वे पुनः एक, एक, कितने समय के बाद वे पुनः एक बार उसी समय पर जलेंगी। तो इस सब प्रश्नों के लिए हमको क्या करना पड़ता है बच्चों, लासा ले लेना पड़ता है। यहाँ विभाज्यता का नियम लागू हो रहा है, कंप्लीट चक्कर जब होगा तभी काम बनेगा। अगले प्रश्न की अगर हम बात करते हैं।
चलिए आज ये पहला एक्सरसाइज जो है प्यारे बच्चों वो आज कंप्लीट होता है। कल के वीडियो में 1.2 पूरे एनर्जी के साथ कंप्लीट करेंगे और ऐसे ऐसे ही मैराथन क्लास एक दिन लेके पूरी किताब कंप्लीट कर देंगे। समझ में आया? आज के लिए इतना ही। Thank you, धन्यवाद।